दोस्तों, अगर आप भी महेंद्र सिंह धोनी को एक महान कप्तान मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, 3 अप्रैल के दिन पंजाब और चेन्नई के बीच एक बेहद हाई वोल्टेज मुकाबला खेला जाने वाला है और इस मुकाबले में एक तरफ जहां दो मुकाबले हारकर चेन्नई सुपर किंग्स जीतने की पूरी कोशिश करेगी, तो वहीं पंजाब की टीम भी अपना पिछला मुकाबला हारकर आ रही है, तो अभी इस मुकाबले में कोई कसर नहीं छोड़ने वाली है। और इस हाई वोल्टेज मुकाबले से ठीक पहले दोनों ही टीमों ने आपस में एक इंट्रा स्क्वाड मुकाबला भी खेला है, जिसमें महेंद्र सिंह धोनी ने आखिरी ओवर में गजब का छक्का लगाते हुए अपनी टीम को जीत दिला दी। तो चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं खेले गए इंट्रा स्क्वाड मुकाबले की हाइलाइट्स के बारे में। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, महेंद्र सिंह धोनी और रविंद्र Jadeja में से किसे होना चाहिए चेन्नई का कप्तान? अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। दोस्तों, 3 अप्रैल के दिन पंजाब और चेन्नई की टीमें आमने सामने होंगी। हालांकि हर बार की आईपीएल से अलग इस बार पंजाब की टीम चेन्नई से बेहतर नजर आ रही है, लेकिन खेले गए इंट्रा स्क्वाड मुकाबले में महेंद्र सिंह धोनी की लाजवाब बल्लेबाजी की बदौलत चेन्नई ने ये बता दिया कि कल का मुकाबला उनके नाम रहने वाला है। दोस्तों, शिखर धवन की तरफ से ओपनिंग करने के लिए आए खुद कप्तान मयंक और शिखर ने अपनी टीम को एक धमाकेदार शुरुआत दिलाई। आपको बता दें कि पहले पावर प्ले में इन दोनों ही बल्लेबाजों ने धमाकेदार अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए 67 रन बना डाले, जिसमें मयंक अग्रवाल ने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हुए 15 गेंदों में 30 रन बनाए। वहीं इसके बाद पारी का 7वां ओवर डालने के लिए चेन्नई की तरफ से खुद कप्तान रविंद्र Jadeja ने शिखर धवन को क्लीन बोल्ड करके अपनी टीम को पहली सफलता दिला दी। आपको बता दें, 9 गेंदों में ताबड़तोड़ 26 रन बनाकर शानदार शुरुआत दिलाई थी। वहीं उनके जाने के बाद बल्लेबाजी के लिए जॉनी बेयरस्टो ने अपने कप्तान के साथ मिलकर पारी को आगे बढ़ाना चाहा, लेकिन एडम मिलन की एक खतरनाक गेंद पर विकेट के पीछे महेंद्र सिंह धोनी को कैच देकर जॉनी बेयरस्टो भी पवेलियन चले गए। इसके बाद लियाम लिविंगस्टोन के साथ मिलकर कप्तान मयंक अग्रवाल ने अपनी टीम का स्कोर 15 ओवर की समाप्ति तक 140 रनों के पार पहुंचा दिया, जिसमें मयंक ने 38 गेंदों का सामना करते हुए शानदार 72 रन बनाए। वहीं दूसरी तरफ 40 रन बनाकर लियाम लिविंगस्टोन ने भी उनका बखूबी साथ निभाया और इन दोनों ही बल्लेबाजों के आउट हो जाने के बाद अंतिम ओवरों में शाहरुख खान ने आतिशी बल्लेबाजी करके चेन्नई के सामने 205 रनों का विशाल स्कोर खड़ा किया और इस विशाल लक्ष्य का पीछा करने उतरी चेन्नई की शुरुआत अच्छी नहीं रही और पहले पावर प्ले में ही ऋतुराज गायकवाड़ से लेकर रॉबिन उथप्पा जैसे बल्लेबाज पवेलियन जा चुके थे। अब यहां से चेन्नई की पारी की जिम्मेदारी महेंद्र सिंह धोनी और कप्तान रविंद्र Jadeja के कंधों पर आ गई और इन दोनों ही बल्लेबाजों ने न सिर्फ सीएसके की पारी को संभाला बल्कि ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए महज 13 ओवरों में ही अपनी टीम का स्कोर 120 रनों के पार पहुंचा दिया। एक तरफ से महेंद्र सिंह धोनी स्ट्राइक रविंद्र जडेजा को दे रहे थे, तो दूसरी तरफ से जडेजा घातक बल्लेबाजी करते हुए पंजाब के गेंदबाजों की धज्जियां उड़ा रहे थे। हालांकि महज 28 गेंदों में ताबड़तोड़ 63 रन बनाकर कप्तान रविंद्र जडेजा कगिसो रबाडा का शिकार होकर पवेलियन चले गए। लेकिन इसके बाद महेंद्र सिंह धोनी का साथ निभाने आए मोइन अली ने मयंक के गेंदबाजों पर जरा भी तरस नहीं खाया और उन्होंने ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए सीएसके को लगभग जीत के करीब पहुंचा दिया। लेकिन राहुल चहर की एक गेंद पर बड़ा शॉट खेलने के चक्कर में मोइन अली पवेलियन चले गए। अब आखिरी ओवर में चेन्नई को जीत के लिए 15 रनों की जरूरत थी और क्रीज पर महेंद्र सिंह धोनी मौजूद थे। आपको बता दें दोस्तों कि पहली दो गेंदों पर इस महान फिनिशर ने पहले छक्के, उसके बाद बेहतरीन चौका लगाकर जीत लगभग निश्चित कर दी थी। लेकिन इसके बाद अगली दो गेंदों पर शानदार वापसी करते हुए कगिसो रबाडा ने धोनी को एक भी रन बनाने का मौका ही नहीं दिया। लेकिन रबाडा शायद ये भूल चुके थे कि उनके सामने दुनिया का महान फिनिशर खिलाड़ी खड़ा है और पारी की पांचवीं गेंद पर माही ने गेंद को स्टैंड्स के बीच पहुंचा दिया और बेहद ही रोमांचक इंट्रा स्क्वाड मुकाबले में चेन्नई ने एक शानदार जीत हासिल करते हुए ये बता दिया कि अगले मुकाबले में जीत के लिए सीएसके पूरी तरीके से तैयार है। दोस्तों, आपको बता दें कि खेले गए इंट्रा स्क्वाड मुकाबले में महेंद्र सिंह धोनी ने 45 गेंदों में 84 रनों की एक लाजवाब पारी खेली है, जिसमें उन्होंने 3 चौके और 9 गगनचुंबी छक्के लगाए। तो दोस्तों, आप महेंद्र सिंह धोनी की इस पारी को 10 में से कितने अंक देना चाहेंगे? अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को।